अगर मेडिसिन्स और हेल्थ से रिलेटेड आप इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को knowledge 4 care. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे O H D three plus drops के बारे में। अब इस ड्रॉप के या फिर इस मेडिसिन के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, कैसे लेना है और क्या इसकी प्राइस है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज के इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। देखिए प्राइस से शुरुआत करें तो one thirty seven rupees fifty पैसे में आपको ये तीस एम एल की बॉटल या तीस एम एल ड्रॉप मिलता है, ऐसा आप बोल सकते हो। अब प्राइस समय के अनुसार बढ़ता रहता है, तो जो आज का प्राइस है वो इधर मैंने आपको बता दिया है। और ये जो है इंडोको फार्मा वालों की है, जो कि काफ़ी अच्छी कंपनी है। अब इसको ख़रीदना कहाँ से है, तो देखिए कोई भी लोकल एलोपैथी मेडिकल स्टोर से ख़रीद सकते हो या फिर आप इसको ऑनलाइन भी खरीद सकते हो। तो ऑनलाइन ख़रीदना है तो गूगल पर इसको सर्च करके देख सकते हो, बहुत सारी वेबसाइट इसको सेल करती हैं। अब देखिए ये जो O H D three plus drop है, तो इधर एक OH D3 भी आता है, लेकिन ये है OH D3 Plus. तो ये प्लस के आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलेंगे अगर हम कंपेयर करें प्लेन OH D3 से। तो अब देखिए इधर बात करते हैं इंग्रेडिएंट के बारे में, इसमें क्या क्या है। तो देखिए इसमें बहुत सारे विटामिन्स हैं, मिनरल्स हैं, अमीनो एसिड है, dha है, जो कि आप खुद ही स्क्रीन पर देख सकते हो। अब इधर बात करें फ़ायदे के बारे में, तो देखिए सबसे पहले तो बता दूं कि ये जो ड्रॉप्स हैं मेनली छोटे बच्चों के लिए है। अगर हम बात करें तो ज़ीरो टू थ्री ईयर्स, मतलब तीन साल तक के बच्चों के लिए सफिशेंट है ये, ज़्यादा बड़े बच्चों के लिए ये नहीं है। अब देखिए ये करता क्या है कि ये हड्डियों को मजबूत करने में मदद करता है और जो बच्चों के दांत आ रहे होते हैं या फिर दांत हैं उनको मजबूत करता है। तो बच्चों में हड्डियां मजबूत होना बहुत ज़रूरी है छोटे बच्चों में। अब ये करता क्या है कि calcium के एब्जॉर्प्शन को बढ़ा देता है। अब calcium का एब्जॉर्प्शन अगर बढ़ जाएगा तो आपके बच्चों को या हड्डियों को काफ़ी फ़ायदा मिलता है, हड्डियाँ मजबूत होती हैं क्योंकि calcium मिल रहा है। लेकिन अगर calcium एब्जॉर्ब नहीं होगा तो उसका शरीर में कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा। और जो rickets नाम की बीमारियाँ होती हैं जिसमें कि हड्डियाँ टेढ़ी हो जाती हैं, ये सब बीमारियों से बच्चा जो है बच सकता है। अब इसके अलावा ये immunity सिस्टम को बूस्ट करता है और brain function को इम्प्रूव करता है और ब्रेन और ग्रोथ के लिए काफ़ी अच्छा है, ब्रेन डेवलपमेंट के लिए, ग्रोथ के लिए काफ़ी अच्छा ये जो है ड्रॉप्स है, मैं ऐसा मैं बोल सकता हूँ। बढ़ते हुए बच्चों के लिए काफ़ी अच्छा ड्रॉप्स है ये। इसके अलावा आंखों के लिए अच्छा है, स्किन के लिए अच्छा है और एनीमिया से भी ये बचाता है ये ड्रॉप। इसके अलावा प्रोटीन बनाने में मदद करता है और कुछ हद तक भूख बढ़ाने में मदद करता है बच्चों के लिए। और मैं इधर बोल सकता हूँ कि ये ओवरऑल बोलूँ तो बेस्ट एक हेल्थ टॉनिक है बच्चों के लिए। तो इस टॉनिक को आप अगर बच्चों को दोगे तो इस प्रकार से फ़ायदा मिलेगा। तो अब बात करते हैं डोज के बारे में। तो जनरली एक एम एल ही दिया जाता है। एक एम एल आपको एक दिन में एक ही बार देना है और कुछ भी खाने के और खाने के बाद कभी भी दे सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखिए एक साल तक का अगर बच्चा है, छः महीने से एक साल तक का, एक साल से ऊपर, तो एक एम एल चल जाएगा। लेकिन बच्चा अगर ज़्यादा छोटा है, जीरो टू सिक्स मंथ का है, छः महीने का अंदर का बच्चा है, तो उनको जो है ज़ीरो पॉइंट फाइव एम एल दें या फिर डॉक्टर से सलाह करें। क्योंकि देखिए डोज क्या होते हैं कि बच्चे की प्रॉब्लम क्या है, बच्चे का वजन क्या है, उस पर भी निर्भर करता है। तो मैंने एक आपको जनरल आइडिया दे दिया है। अब इसको किसी बच्चे को दे सकते हो या बच्चे को प्रॉब्लम है या नहीं प्रॉब्लम है, सबको दे सकते हैं। ये एक प्रकार से हेल्थ टॉनिक है।
जो कि हेल्थ के लिए अच्छा होता है। अब साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करें तो साइड इफ़ेक्ट तो वैसे तो नहीं है इसका कुछ, लेकिन फिर भी अगर बच्चे को खुजली होती है, रैशेज़ आ जाते हैं या कुछ नोजे टाइप लगता है या पेट ख़राब हो जाता है, ऐसा कुछ भी होता है तो आप इस ड्रॉप को देना बंद कर दें या फिर जो है डॉक्टर से सलाह करें जो बच्चों के डॉक्टर होते हैं। अब इधर कोई दूसरा ड्रॉप दे रहे हैं या कोई दूसरी मेडिसिन तो वो दे सकते हैं या नहीं, तो देखिए दे सकते हो, लेकिन याद रखिए कोई भी दूसरा मल्टीविटामिन्स का कोई सिरप वगैरह दे रहे हो तो वो ना दें, क्योंकि ओवरडोज नहीं होना चाहिए, या फिर डॉक्टर से सलाह करें तो बेहतर रहेगा। अब इसको कब तक देना है तो देखिए ये जो है आप छः महीने तक बच्चे को दे सकते हो, या फिर डिपेंड करता है प्रॉब्लम जो है क्या है, परेशानी क्या है। कई बार बच्चा कुछ खाता नहीं है, ज़्यादा खाता पीता नहीं है तो उस कंडीशन में ज़्यादा भी चलाया जाता है, क्योंकि बच्चे को न्यूट्रिशन की कमी ना हो जाए, क्योंकि बच्चा नहीं खाएगा तो दिक्कत होगी, तो हमको ये अलग से सप्लीमेंट देना ही पड़ेगा। तो छः महीने आराम से दे सकते हैं, लंबे समय तक भी दे सकते हैं। लंबे समय तक देना है तो एक बार डॉक्टर से सलाह कर लें तो अच्छा रहेगा। अब फ़ायदा कब तक देखने को मिलेगा तो देखिए ये भी डिपेंड करेगा प्रॉब्लम पर। एक महीना तो आप ज़रूर दीजिए कंटिन्यूसली, हालांकि इसको लंबे समय तक चलाया जाता है। अब इधर मैं कुछ एडवाइस भी देना चाहूँगा, अगर आप ये O H D three plus drops देते हो तो देखिए बच्चों को हमेशा हेल्दी डाइट दें। ये जंक फूड होता है ये सब ना दें, बहुत ज़्यादा मीठा ना दें, ये सब ज़्यादा अच्छा नहीं है हेल्थ के लिए। आप हमेशा हेल्दी डाइट दें बच्चों को, ख्याल रखें, फल फ्रूट्स दें, शामिल करें। और ये जो ड्रॉप्स है कोई ट्रीटमेंट नहीं है किसी भी बीमारी का, ये एक हेल्थ के लिए है। और देखिए कभी भी किसी बच्चे को कंपेयर ना करें दूसरे बच्चों से, बच्चों को हमेशा एक्टिव होना चाहिए। ये नहीं कि बच्चा मोटा होना चाहिए, बच्चे का बहुत ज़्यादा वजन होना चाहिए, बच्चा एक्टिव होना चाहिए। तो इधर मेरा वीडियो खत्म होता है, और अगर आपको इस टाइप से और वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड जो कि मैं डेली बनाते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए और देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge 4 care.